Welcome to exams with MS YouTube channel. और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं physics class twelfth का पेपर। दोस्तों देख लेंगे कि पेपर में क्या पूछा गया। प्री बोर्ड 2021 का ये पेपर है और प्री बोर्ड और बोर्ड में ज़्यादा अंतर नहीं होता है, हम जानते हैं। 2021 में पैटर्न में बदलाव हुआ है, कुछ सिलेबस भी हमारा कम हुआ है तीस प्रतिशत, तो न्यू सिलेबस से ही ये सारे क्वेश्चन दिए हुए हैं इस पेपर में। तो देख लेते हैं फिजिक्स भौतिक विज्ञान का कक्षा बारह का पेपर। तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको टाइम मिलता है। पंद्रह मिनट में आप प्रश्न पत्र को पढ़ेंगे। सत्तर नंबर का पेपर होता है, तीस नंबर का प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आ, सबसे पहले सेक्शन आ है वो है बहुविकल्पीय प्रश्नों का। अच्छे से इसको देख लीजिए, मैं स्लाइड करता रहूँगा, एक्चुअली ये स्लाइडर वीडियो होगा। तो यहाँ पर आपको इस वीडियो का पर्पज़ बस इतना है कि आप अच्छे से इस पेपर को देख लें, ऑब्जर्व कर लेंगे किस प्रकार के प्रश्न आए हैं। तो यहाँ पर कुछ न्यूमेरिकल्स टाइप के प्रश्न आए हैं। पहला प्रश्न वैद्युत विभव का मात्रक पूछा है, ठीक है। तीसरा क्या है, आ, मात्रक यहाँ पर भी पूछा है, एल वाई आर का मात्रक क्या होगा। इसके बाद अपवर्तनांक पर आधारित एक बहुविकल्पीय प्रश्न पूछा गया है। और फिर एक ए एम यू के तुल्य ऊर्जा पूछी गई है यहाँ पर, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पेज पे। अच्छे से देख लीजिए, इन क्वेश्चन को सॉल्व ज़रूर करना दोस्तों, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए। दोस्तों लास्ट जो एमसीक्यू है, बहुविकल्पीय प्रश्न है, वो पीएनपी और एनपीएन ट्रांजिस्टर पर आधारित है, अच्छे से देख लें। इसके बाद सेक्शन बाय स्टार्ट होता है, यहाँ पर वन मार्कर क्वेश्चन है, एक एक नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन है। का में पूछा गया वैद्युत विभवांतर और वैद्युत विभव की विमा, विशेष चालकता पर एक क्वेश्चन है, वैद्युत चुंबकीय तरंगें पूछी गई हैं क्या होती हैं। इसके बाद 5000 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य की दो प्रकाश किरणों के मध्य कालांतर 180 अंश है, तो इनके मध्य पथांतर क्या होगा। रिडबर्ग नियतांक का मान और मात्रक पूछा गया है। इसके बाद कूलाम का वैद्युत संबंधी नियम लिखिए, ये पूछा गया है। फिर एम्पियर की परिभाषा पूछी गई है। और फिर अपवर्तनांक पर आधारित एक क्वेश्चन पूछा गया है, पानी और कांच पानी और कांच के अपवर्तनांक क्रमशः दिए हुए हैं। कांच से पानी पर आपतित प्रकाश की किरण के लिए क्रांतिक कोण आपको निकालना है, उसका मान निकालना है कितना होगा। प्रकाश वैद्युत कार्यफलन का अर्थ आपको समझाना है दो नंबर में। अथवा में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यतिकरण तथा विवर्तन में अंतर स्पष्ट कीजिए। व्यतिकरण और विवर्तन में आपको अंतर स्पष्ट करना है, टू मार्कर का ये भी क्वेश्चन होगा। सेक्शन डी जो स्टार्ट हो गया वहाँ पर तीन तीन मार्क के क्वेश्चन है, दो बिंदु आवेश दिए हुए हैं, ठीक है, सोलह सेंटीमीटर दूरी पर स्थित है, इनके बीच एक आवेश क्यू को कहाँ रखा जाए कि वह संतुलन में हो, ये वाला न्यूमेरिकल है, ये थ्री मार्कर का क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स का न्यूमेरिकल है। फिर आवेश पर आवेश वाहक की गतिशीलता की परिभाषा पूछी गई है। फिर इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता न्यू बराबर J upon N E E N small E और इंटू कैपिटल ई, जहां प्रयुक्त चिन्हों के सामान्य अर्थ हैं, ये पूछा गया है। इसके बाद प्रत्यावर्ती धारा के वर्ग माध्य मूल का व्यंजक पूछ लिया गया है, ठीक है।
तो अच्छे से देख लीजिए और स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं क्योंकि ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्री बोर्ड 2021 के पेपर में ये क्वेश्चन आए हैं। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं कि कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। तो क्वेश्चन पेपर के थर्ड पे थर्ड पेज पे भी थ्री मार्कर क्वेश्चन दिए हुए हैं। यहाँ पर कुछ न्यूमेरिकल हैं, कुछ थ्योरी के क्वेश्चंस हैं, अच्छे से इनको देख लीजिए, ठीक है। दो न्यूमेरिकल यहाँ पर साफ साफ दिख रहे हैं। यहाँ पर एक ये वाला न्यूमेरिकल दिख रहा है और एक ये वाला भी न्यूमेरिकल दिख रहा है। इसके बाद भूचुंबकत्व के अवयव पूछे गए हैं, फाइव का खा वाला देख लें आप, ठीक है। इनकी परिभाषा पूछी गई है। मैक्सवेल का वैद्युत चुंबकीय तरंग सिद्धांत पूछा गया है थ्री मार्क्स में। इसके बाद प्रकाशिक तंतु ऑप्टिकल फाइबर के बारे में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद क्या है, ध्यान से देखिएगा, आइंस्टाइन का प्रकाश वैद्युत समीकरण लिखना है आपको। और फिर किसी धातु के पृष्ठ के लिए आपतित प्रकाश की तरंग दैर्ध्य लैम्डा वन तथा निरोधी विभव वी वन तथा तरंग दैर्ध्य लैम्डा टू है, तब निरोधी विभव वी टू है। प्रत्येक नियतांक के लिए सूत्र आपको निकालना है। अथवा अगर आप ये नहीं कर खंड या पेपर का, तो यहाँ पर गॉस का नियम से रिलेटेड एक क्वेश्चन है फाइव मार्कर का। और फिर इसके बाद है, अगर आप ये नहीं कर सकते तो आप ये वाला कर सकते हैं क्वेश्चन। फिर व्हीट स्टोन ब्रिज पर एक न्यूमेर एक डेरिवेशन आपको करना है। अथवा अगर आप डेरिवेशन व्हीटस्टोन सेतु वाला नहीं करना चाहते तो फिर आप बायो सेवर्ट का नियम क्या है ये बता सकते हैं। इसकी सहायता से वृत्ताकार धारावाही कुंडली की अक्षीय रेखा के किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का सूत्र स्थापित कीजिए। डेरिवेशन है बेसिकली ये फाइव मार्क में पूछा गया, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है ये सभी। चलते हैं नेक्स्ट पेज पे और देखते हैं वहां पर कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो सब्सक्राइब कर देना exams with MS YouTube channel को इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। यहाँ पर क्वेश्चन दिया है चुंबकीय प्रवृत्ति और चुंबकशीलता से क्या तात्पर्य है, परिभाषाएं आपको लिखनी है। सापेक्ष चुंबकशीलता न्यू आर तथा चुंबकीय प्रवृत्ति एक्स एम में संबंध आपको स्थापित करना है, डेरिवेशन है। अथवा में आप क्या कर सकते हैं, अवतल लेंस के गोलीय पृष्ठ पर यह वाला फॉर्मूला आपको स्थापित करना है, ठीक। एन क्या है, पदार्थ का वायु के सापेक्ष तथा आर गोलीय तल की त्रिज्या है। एन है पदार्थ का वायु के सापेक्ष अपवर्तनांक, यहाँ पर अपवर्तनांक में सही यहाँ पर होना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइगेंस की द्वितीय तरंगिकाओं के सिद्धांत के आधार पर तरंगों के अपवर्तन का सिद्धांत की व्याख्या करनी है। अथवा में एक क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, अल्फा कणों के प्रकीर्णन प्रयोग के आधार पर रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल लिखिए, इस मॉडल की कमियां भी बताइए। तो ये था पूरा क्वेश्चन पेपर प्री बोर्ड का, अच्छे से देख लेना, अच्छे से इसको समझ लेना। स्लाइडर वीडियो था, मैंने जो क्वेश्चन आए हैं प्री बोर्ड 2021 में उनको मैंने आपको दिखा दिया, अच्छे से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इनको सॉल्व करें, अपनी राइटिंग प्रैक्टिस बनाए रखें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। Thanks for watching and listening me. इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं exams with MS YouTube channel को। Thank you and bye bye.